हेलो एवरीवन, साथियों, मुझे उम्मीद है आप लोग सही होंगे और पढ़ाई लिखाई ठीक प्रकार से चल रही होगी। मैं कुमार सर आप लोगों का स्वागत और अभिनंदन करता हूं आपका अपना चैनल विद्या पर। चलिए शुरुआत करते हैं और शुरुआत करने से पहले एक आज के जो टॉपिक है वो हमारे क्या है, वो हमारे क्या है, वायरस है। तो वायरस के बारे में आज डिस्कस कर लेंगे। तो वायरस के द्वारा 50 एम सी क्यूज़ हैं उनके बारे में डिस्कस कर लेंगे और कुछ इनसे रिलेटेड कुछ की पॉइंट्स है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, साथ में उनको भी डिस्कस यहाँ से करते चलेंगे। तो सबसे पहले क्वेश्चन बढ़ने से पहले एक बार देख लेते हैं वायरस जो वर्ड है, एक बार इसी को समझ लेते हैं। वायरस वर्ड इसका मतलब, इसका मीन्स क्या होता है? तो वायरस हमारा एक लेटिन वर्ड है, इसको याद रखना, लेटिन वर्ड है, इसका मीन्स होता है आ इन्फेक्शियस एजेंट, ठीक है। तो आ इन्फेक्शियस एजेंट एग्जाम में कई बार पूछा है, आ इन्फेक्शियस एजेंट इसका मीन होता है। और इसका एक सिंपल जो वायरस होता है उसको क्या है, वायरॉन के नाम से जानते हैं, इसको भी याद रखना, ठीक है। सिंपल वायरस हमारे किस किस नाम से आता है, वायरॉन, यानी वायरस और वायरॉन एक ही चीज़, इसे थोड़ा कंफ्यूज ना हो। ये लैटिन वर्क है। और जो वायरस टर्म है ये किसने दिया है, तो इसको भी समझ लेते हैं। तो टर्म हमारा किसने दिया है, तो लुइस पाश्चर ने दिया है, इसको भी याद रखना, ठीक है। लुइस पाश्चर है हमारे, जिनके द्वारा वायरस टर्म हमारे दिया गया है, ठीक है। तो दो तीन क्वेश्चन यहाँ से बिल्कुल क्लियर हो गया, लैटिन वर्ड हो गया, टर्म यहाँ से हो गया और इन्फेक्शियस एजेंट हो गया, ठीक। इसके बाद में अब हम डिस्कस कर रहे हैं क्वेश्चन देखते हैं पहला, which of the following is not a type of the virus. कह रहे हैं इनमें से कौन सा वायरस नहीं है। रिट्रोवायरस है ही, बैक्टीरियोफेज हमारा है ही, ठीक है, प्रोटोजोआ है और एडिनो वायरस है। तो सिंपल है यहाँ पे, ये प्रोटोजोआ यही वायरस नहीं, बाद बाकी तीनों ये वायरस के रूप है। रिट्रोवायरस क्या होता है, इनमें आरएनए जेनेटिक मटेरियल होता है और रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन इनमें मौजूद होती है, ठीक है। बैक्टीरियोफोस, बैक्टीरियोफेज क्या होते हैं, बैक्टीरियोफेज ऐसे होते हैं, ऐसे वायरस होते हैं जो बैक्टीरिया को इनगल्फ करते हैं, खाते हैं, इन्हें बैक्टीरियोफेज का। एडिनो वायरस क्या होते हैं, एडिनो वायरस ऐसे होते हैं जिनमें double, double standard R N sorry D N A देखने को मिलेगा यहाँ पे, ठीक है, एडिनो वायरस में, ठीक। तो इसके बाद में क्वेश्चन नंबर टू है, इसको देखते हैं। The protein coat surrounding the viral nucleic acid is called, ठीक है। कह रहे हैं प्रोटीन कोट होता है, ये हमारा क्या है, न्यूक्लियस होता है, इसके बाहर बहुत सारे प्रोटीन्स के बने हुए कोट्स होते हैं, ठीक। इनको क्या नाम के ना, क्या नाम से इसको क्या है जानते हैं, इसके बारे में पूछ रहा है, ठीक है। तो ये हमारा क्या होता है, ये कैप्सिड होता है, इसको याद रखना। और कैप्सिड हमारे किससे बने होते हैं, सब यूनिट क्या है, कैसोमर, ठीक है, कैसोमर से बने हुए होते हैं, इनको कैप्सिड के नाम से जानते हैं। तो protein coat surrounding the nucleic acid, ठीक है, तो किसके, कैप्सिड के नाम से जानते हैं। और कभी-कभी इसके पूरे पे सराउंडिंग होती है, लेयर होती है, पूरे को कवर के रख सकते हैं, जिन्हें क्या है, जिनको क्या है, एनवलप के नाम से जानते हैं। एनवलप हमारा दो बैक्टीरिया में, दो वायरस में देखने को मिलेगा, एक हमारे influenza में देखने को मिलेगा और हमारे क्या है, herpes वायरस में देख, इनमें क्या है, एनवलप्ड पाए जाते हैं, ठीक है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर थ्री है, इसको भी डिस्कस करते हैं, इसको देखते हैं। What is the main function of the virus, virus का मेन फंक्शन क्या होता है। वायरस तो प्रोडक्शन करता है, सेलुलर रेस्पिरेशन करता है, ग्रोथ होता है, मेटाबॉलिज्म होता है। देखो तो वायरस में ओनली reproduction पाया जाता है और बाद बाकी कोई क्रिया नहीं होती है, क्योंकि सेलुलर रेस्पिरेशन इसके पास अपनी मैकेनिज्म मशीनरी होती ही नहीं है, ठीक है। ग्रोथ इसमें नहीं देखने को मिलती है, डेवलप मेटाबॉलिज्म इसमें नहीं देखने को मिलता है। तो तीनों ऑप्शंस केवल reproduction के यहाँ पे नॉन और लिविंग, यानी लिविंग और नॉन लिविंग के बीच पे भी इसको क्या है, लिंक कहा जाता है वायरस को, ठीक है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर हमारा फोर है, इसको देखते हैं। Viruses are known to infect only animals है, प्लांट्स हैं, नहीं दोनों ही हमारे इन्फेक्ट करते हैं, प्लांट और एनिमल को दोनों ही वायरस क्या है, इन्फेक्ट करते हैं। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर हमारा फाइव है, इसको देखते हैं। What is the smallest known virus, कह रहे हैं इनमें से कौन सा होता है स्मॉलेस्ट है, नोन वायरस है। तो देखो influenza वायरस है, पोलियो वायरस है यहाँ पे, ठीक है, और हेपेटाइटिस बी है और परवो वायरस है। तो जो स्मॉलेस्ट यहाँ पे जो वायरस दिया गया है हमारा कौन सा सबसे है नोन वायरस का, है परवो वायरस है, ये हमारा स्मॉलेस्ट वायरस है। लेकिन यहाँ पे कौन सा देखो, ठीक, पोलियो वायरस है, ये भी काफ़ी स्मॉल होता है, इसको भी देखते हैं तो बाईस नैनोमीटर के आसपास इसकी भी लेंथ होती है, ठीक है। herpes वायरस है, herpes वायरस 100 काफ़ी बड़ा होता है जी, ठीक है, 180 से लेकर 200 के आसपास नैनोमीटर इसकी लेंथ होती है, ठीक है। लेकिन जो परवो वायरस होता है ये सबसे स्मॉलेस्ट होता है, ये लगभग क्या है, लेस देन हमारा क्या है, 20 नैनोमीटर से, ठीक है, लेस देन होता है, ठीक। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर हमारा सिक्स है, इसको a viral infection that can stay in dormant stage within a host cell is known as. Virus का इन्फेक्शन होता है लेकिन स्टे कहाँ, डॉर्मेंट स्टेट में है और होस्ट के सेल है, तो इस कंडीशन को क्या कहते हैं, क्रोनिक इन्फेक्शन होता है, एक्यूट इन्फेक्शन होता है, लेटेंट इन्फेक्शन होता है, एक्टिव इन्फेक्शन होता है। तो ये लेटेंट इन्फेक्शन होता है यानी क्या है, घातक इन्फेक्शन होता है। क्रोनिक इन्फेक्शन क्या होता है, ऐसा इन्फेक्शन दो लगभग दो सप्ताह पहले से जिनको संक्रमण है। एक्यूट इन्फेक्शन कैसा हो, जो विद इन टू या थ्री डेज में तुरंत इन्फेक्शन हुआ उसको एक्यूट के नाम से जानते हैं। लेटेंट हमारा कैसा है, डॉर्मेंट इन्फेक्शन होता है, इसको याद रखना। हम बात करें क्वेश्चन नंबर सेवन की।
The process of virus attacking to a host cell is called. कह रहे हैं भाई कौन सी क्रिया है जिसमें वायरस होस्ट सेल को अटैक करता है, उसको ट्रांसलेशन होता है, ट्रांसक्रिप्शन होता है, और कौन सा होता है, अडॉप्शन होता है और ट्रांसफॉर्मेशन होता है। तो इसको काफ़ी एग्जाम में पूछा है, इसको क्या है, एडॉप्शन के नाम से जानते हैं, ठीक है। एडॉप्शन के मीन्स क्या होता है, ये हमारा होस्ट सेल है और ये हमारा क्या है, वायरस है। तो इसको यहाँ पे क्या अटैक करता है, यहाँ से अपना जेनेटिक मटेरियल यहाँ से रिलीज करता है, इसको क्या है, एडॉप्शन के नाम से इसको जानते हैं, ठीक है। ट्रांसलेशन मीन्स क्या होता है, आरएनए से जब प्रोटीन का संश्लेषण होता है, ट्रांसले ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है, ठीक है। तो ट्रांसक्रिप्शन हमारा क्या होता है, यानी डीएनए से आरएनए बनता है, ट्रांसक्रिप्शन होता है। एडॉप्शन क्या होता है, होस्ट जब क्या है, आर हमारे कौन सा होता है, वायरस जब अपना जेनेटिक मटेरियल होस्ट सेल में क्या है रिलीज करता है उसको। और ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है, ठीक है, ट्रांसफॉर्मेशन मीन्स क्या होता है, जब डीएनए कोई दूसरे डीएनए के पार्टिकल्स को यूटिलाइज करने लगता है, ठीक है, यानी एक सेल है दूसरे जीनोम को यूटिलाइज करके अपना रिप्रोडक्शन स्टार्ट कर देते हैं, उसके क्या ट्रांसफॉर्मेशन देखा जाए तो ये क्या है, डीएनए किसमें देखने को, बैक्टीरिया में देखने को मिलता है ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर हमारा एट है, इसको देखते हैं। Which of these viruses causes chicken pox, इनमें से कौन सा है जो चिकन पॉक्स को कॉज करता है, ठीक है। तो चिकन पॉक्स हमारा कौन सा है, तो वेरिसेला जोस्टर वायरस है, यही हमारा क्या है, चिकन पॉक्स को कॉज करता है, ठीक है। कई बार एग्जाम में पूछा है, इसको याद रखना। इसके बाद क्वेश्चन नंबर हमारा नाइन है, उसको समझते हैं। H I V primary infects, H I V प्राथमिक किसको इन्फेक्ट करता है, नर्व सेल्स होती हैं, वाइट ब्लड सेल्स होती हैं, लिवर सेल्स होती हैं, रेड ब्लड सेल्स होती हैं। तो HIV हमारा क्या है, डब्ल्यू बी सी पे अटैक करता है, इसको याद रखना, ठीक है। डब्ल्यू बी सी को वाइट ब्लड सेल्स कहते हैं और ख़ासकर डब्ल्यू एस टी फोर होते हैं, टी एट होते हैं, तो टी एट सेल को अफेक्ट करता है इसमें, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन है, इसको देखते हैं। The influenza virus primarily affects the, ठीक है, influenza वायरस की बात करें तो influenza हमारा क्या है, अटे कटे, इसको जब कॉमन कोल्ड होता है, इसी को है ना सर्दी खांसी हो जाती है, तो उसमें क्या है रेस्पिरेटरी सिस्टम हमारा प्रभावित होता है, तो रेस्पिरेटरी सिस्टम को अटैक करता है influenza. लेकिन दो होते हैं जो कोल्ड को अफेक्ट करते हैं, एक influenza वायरस होता है, तो influenza वायरस में देखो इसमें हमेशा क्या होता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम पूरा का पूरा प्रभावित होता है, यानी हमारा क्या है नेज़ल डिकंजेशन देखने को मिलेगा, नाक हम इसमें बंद हो जाएगी, फीवर आपको देखने को मिलेगा, हल्का फीवर, चिलनेस होगी, ठंड देखी बुखार आ सकता है, पूरी बॉडी में थकान देखने को मिलेगी और आंखों से आई वाटरिंग, आंखों से पानी आता है, ये सब influenza के लक्षण होता है। बट राइनो वायरस होता है, ये हमारे क्या ओनली ठीक है। ओनली हमारे क्या है, अपर रेस्पिरेटरी में इन्फेक्शन करता है, यानी लंग्स में इसका इन्फेक्शन नहीं पहुंचता है। राइनो वायरस और influenza में ये थोड़ा सा विशेषता होती है, ठीक। बात करें क्वेश्चन नंबर 11 है, इसको देखते हैं। A virus that infects bacteria is called. ऐसे वायरस जो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करते हैं उसे क्या है, बैक्टीरियोफेज के नाम से जानते हैं, ठीक है। नंबर हमारा 12 है, इसको देखते हैं। The common cold is often caused by, तो कॉमन कोल्ड किसके द्वारा कॉज होता है, अब देखो यहाँ पे बात आ गई, ठीक है। तो कॉमन कोल्ड हमारा क्या है, राइनो वायरस है, अभी डिस्कस कर रहे थे, ठीक है। इसमें कॉमन कोल्ड का मीन्स क्या हो गया, इसमें सिर्फ हमारे क्या होता है, नाक इसमें बंद होगी, खांसी आपको कफिंग नहीं होती इसमें, ठीक है। बट influenza में हमारे क्या है, पूरा नाक के मतलब नाक आपकी बंद हो जाएगी, छींकें आएंगी, आंखों से पानी आएगा, संग में क्या है कफ भी देखने को मिलेगा, ठीक है। यानी इसमें क्या हो जाएगा, आपको निमोनिया भी होने के चांस रहते हैं, किसका, influenza में। राइनो वायरस हमारे अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक में इन्फेक्शन करता है। क्वेश्चन नंबर 13 है, इसको देखते हैं। The Ebola virus primarily affects which organ in the human body. Ebola virus हमारा किसको अफेक्ट करता है, ये हमारा ब्लड वेसल्स को अफेक्ट करता है इबोला वायरस। इसको काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में भी कई बार पूछा गया है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर हमारा 14 है, इसको देखते हैं। Which virus is associated with cervical cancer. इनमें से कौन सा है जो सर्वाइकल कैंसर के लिए कॉज करता है, तो एपस्टीन बार वायरस होता है, ह्यूमन पेपिलोमा वायरस के नाम से इसको जानते हैं, हेपेटाइटिस सी है और herpes सिम्प्लेक्स वायरस है। तो जो ह्यूमन पेपिलोमा वायरस है यही हमारा क्या है, सर्वाइकल कैंसर के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। इसने देखना कभी-कभी इसमें क्या है, जेनाइटल ऑर्गन्स होते हैं, जेनाइटल ऑर्गन्स पे ये क्या है, ब्लिस्टर का फॉर्मेशन करता है, यानी काफ़ी वहाँ पे क्या होता है, छाले जैसे पड़ते हैं जिसमें ऐसे बहुत फ्लूइड फिल्ड वेसिकल्स होते हैं, ठीक है। तो ये कभी-कभी फिर क्या है, अंदर भी जेनाइटल पार्ट में भी चले जाते हैं, फिर उसके बाद में क्या है, कैंसर जैसी कुछ कॉजेज कर स्टार्ट, स्टार्ट कर देते हैं किसमें, सर्विक्स, ठीक है। तो सर्विक्स हमारा क्या होता है, ये सर्विक्स हमारा क्या है, बर्थ कैनाल के नाम से इसको भी जानते हैं, ये part of the vagina opening, ठीक है, इसको सर्विक्स के नाम से इसको जानते हैं, ठीक है। और इसके बाद क्वेश्चन नंबर 15 है, the process of a virus releasing its genetic material into a host cell is called. कह रहा कौन सी प्रोसेस है जिसमें क्या है, जेनेटिक, जेनेटिक मटेरियल रिलीज किया जाता है, किसका, वायरस का, किसमें, host cell में, ठीक है। तो उसको क्या है, अनकोटिंग होता है, रेप्लिकेशन होता है, ट्रांसक्रिप्शन होता है और इंजेक्शन होता है। तो सीधी बात है ये भैया इंजेक्शन ही लगाता है, सबसे पहले यहाँ बैठता है और फिर उसके बाद में रिलीज़ कर देता है। इसका मतलब क्या होता है, इंजेक्शन लगाता है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर हमारा 16 है, इसको देख लें। Viruses are classified based on their, virus को क्लासीफाइड किया गया है साइज पे, शेप्ड है, जनरल जेनेटिक मटेरियल और ऑल ऑफ द एबव, ठीक है। तो ऑल ऑफ द एबव इनके सबके बिहाफ पे वायरस को क्लासीफाई किया गया है, ठीक है। इसके बाद में which type of the genetic material is found in retrovirus. कह रहे हैं रेट्रोवायरस में क्या देखने को मिलेगा, तो रेट्रो, रेट्रोवायरस में हमें से क्या है, डीएनए मिलेगा, आरएनए मिलेगा और ठीक है वो DNA and RNA, neither DNA neither RNA, ठीक है। तो केवल यहाँ रेट्रोवायरस हमेशा क्या होता है, आरएनए देखने को मिलेगा। रेट्रो मीन्स क्या होता है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन देखने को मिलती है। मीन्स हमारे क्या है, आरएनए से ही क्या है, डीएनए बनाते हैं। इस कंडीशन को रेट्रोवायरस के नाम से जानते हैं। तो ठीक है, तो कौन सा होता है, आरएनए यहाँ इसमें देखने को मिलेगा। पे देख डीएनए है तो डीएनए किस में देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे ठीक है डबल स्टैंडर्ड डीएनए, ये याद रखना, डबल स्टैंडर्ड डीएनए कौन से viruses में देखने को मिलेगा, तो एडिनो वायरस यहाँ पे याद रखना है, ठीक है। और ठीक है कॉलीफेज, कॉलीफेज टी टू और कॉलीफेज टी फोर, ठीक है, टी टू और टी फोर, ये दोनों हमारा क्या है, डबल स्टैंडर्ड डीएनए इसमें क्या है देखने को आपको मिलेगा, ठीक है। कई बार एग्जाम में पूछा है एडिनो वायरस, कॉलीफेज टी टू और ठीक है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर हमारा क्या है, 18 है। The human, the human immuno, immunodeficiency virus यानी HIV primarily targets which cells of the human system. तो अभी हमने बात की तो ये क्या है, टी सेल्स को टारगेट करती है, खासकर क्या है, टी एट सेल, ठीक। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर हमारा 19 है, इसको देखते हैं। <laughs> Which virus cause COVID nineteen, बड़ा इसने तो भैया धूम मचाई थी कोविड नाइन्टीन ने। तो क्या है, सार्स कोविड टू था, सार्स कोविड था और मर्स कोविड था, एच वन और एन वन influenza वायरस था, ठीक है। तो ये सार्स टू के नाम से जाना गया, सार्स कोविड टू वायरस था, इसने कोविड नाइन्टीन को क्या है कॉज किया था। कोविड मीन्स क्या है, ठीक है, नाइनटीन मीन्स क्या डिस्कवर हुआ था उन, ठीक है, दो हज़ार उन्नीस, टू थाउजेंड नाइनटीन में इसको क्या है, इस रैपिड ग्रोथ इसने करी थी, बहुत ज़्यादा स्प्रेडिंग हो गई थी पेंडेमिक। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 20 है, what is the protein structure on the surface of influenza virus that allowed to the bind the host cell.
ठीक है, कह रहे influenza वायरस है तो influenza वायरस के ऊपर सबसे पहले तो कुछ ये कवर्ड वायरस होता है, इसके ऊपर का कवरिंग देखने को मिलेगी, इसे एनवलप्ड वायरस के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, तो दो वायरस यहाँ रखना, एक influenza और हमारा क्या herpes, काफ़ी बार पूछा गया है। अब कह रहे हैं ये वायरस क्या काम करते हैं, कौन से ऐसा इसके स्ट्रक्चर होता है प्रोटीन के में जो अलाउ करता है host cell में, ठीक है, वाइंड करने से। तो उसको क्या है, हेमाग्लूटिन होता है इसमें, और न्यूरामिनिडेस होता है, कैप्सिड होता है और एनवलप्ड प्रोटीन्स होती है। तो एनवलप्ड प्रोटीन तो खैर अलग बात है, ये तो बना ही होता है, लेकिन जो पूछा है क्या चीज़, प्रोटीन स्ट्रक्चर, ठीक है, तो हेमाग्लूटिन होती है। एग्जाम में न्यू क्वेश्चन है और एग्जाम में एक दो बार पूछा भी गया है, तो इसको याद रखना। हेमाग्लूटिन्स होता है influenza, ये हमारे उससे वाइंडिंग में हेल्प करता है दूसरे host cell के। क्वेश्चन नंबर हमारा कौन सा है, 21 है, viruses reproduce by, virus अपने आप को कैसे रिप्रोड्यूस करते हैं, बाइनरी फिशन होता है, मियोसिस होता है, माइटोसिस होता है और हाईजैकिंग सेलुलर मशीनरी, यही हमारा करते हैं। ये, ये दूसरे की मशीनरी को हाईजैक करते हैं और उसको फिर अपने हिसाब से क्या है चलाते हैं उसको। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 22 है, the outermost layer of the some viruses composed of lipid protein is called. कह रहे हैं आउटर मोस्ट लेयर होती है जो हमारे किसके लिपिड्स की बनी होती है और प्रोटीन्स की बनी होती है। तो आउटर मोस्ट लेयर हमारे कैसे होते हैं, ये हमारी कवरिंग होती है जिसे एनवलप के नाम से जानते हैं। तो ये हमारा एनवलप हमारा किसका बना होता है, एक तो लिपिड का बना होता है, दूसरा हमारा किसका, प्रोटीन्स का बना हुआ होता है। तो ठीक है, इसको किसको नाम से जानते हैं, एनवलप के नाम से जानते हैं। कैप्सिड इसके अंदर देखने को मिलेंगे बहुत सारे, इसको कैप्सिड होते हैं। कैप्सिड की जो इकाई होती है क्या है, कैप्सोमर होती है, इसको याद रखना, ठीक है, कैप्सोमर। लेकिन किसी किसी वायरस में आपने देखा है, किसी किसी वायरस में क्या होता है, ये वायरस हो गया तो वायरस में बहुत ज़्यादा ये, ये चीज़ निकले रहते हैं, इसको क्या स्पाइक के नाम से जानते हैं। तो स्पाइक हमारे किसके बने हुए होते हैं, ये ओनली किसके, प्रोटीन्स के बने हुए होते हैं। ठीक है, स्पाइक होते हैं तो स्पाइक का ये इसमें देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो प्रोटीन्स देखने को मिलेगी और यहाँ पे क्या है, कार्बोहाइड्रेट यहाँ पे क्या है आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, लेकिन जो हमारा एनवलप होता है वो क्या देखने को मिलेगा, प्रोटीन्स देखने को मिलेगी यहाँ पे, और लिपिड भी आपको देखने को मिलेगा, और हमारा क्या है कार्बोहाइड्रेट भी यहाँ पे देखने को मिलेगा। ये इसका मतलब कार्बोहाइड्रेट क्या है, carbon oxygen and hydrogen, C H O भी यहाँ पे देखने को मिलेगा। केवल जो स्पाइक होते हैं वो हमारे क्या है, किसमें प्रोटीन्स आपको देखने को मिलेगी और लिपिड देखने को मिलेगा, कार्बोहाइड्रेट इनमें नहीं होता है, इसको याद रखना। ठीक है, क्वेश्चन नंबर हमारा कौन सा है, 33 है।
What is a characteristics features of a retrovirus? कह रहे हैं रिट्रोवायरस का करैक्टरिस्टिक फीचर्स क्या होता है? रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इसमें एंजाइम पाया जाता है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, यही हमारा क्या है आरएनए से तुरंत डीएनए का फॉर्मेशन कर देता है इसको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हमारा कौन सा होता है? 24 है, इसको देख लेते हैं। Which virus is associate with the causing infectious mononucleosis? Infectious mononucleosis important question है और एग्जाम में पूछा गया है। तो हमारा कौन सा है इसमें? साइटोमेगा ग्लोवायरस होता है, herpes सिम्प्लेक्स वायरस है और एप-, एपस्टीन बार वायरस हो या वेरिसेला जोस्टर वायरस है। तो सही ऑप्शन क्या है? एपस्टीन बार वायरस है। इसको क्या है कॉजिंग हमारा क्या है मोनोन्यूक्लियोसिस ये कॉज करता है, इसको याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 25 है, the process of a virus assembling a new viral particles within a host is called. ठीक है, एक प्रोसेस होती है, ठीक है, इसमें प्रोसेस क्या होती है? दो प्रोसेस होती है, एक हमारा क्या है लाइटिक होती है और लाइसोजेनिक प्रोसेस होती है। जब ठीक है लाइटिक हो गई और लाइट लाइसोजेनिक हो गई। देखो लाइसिस जनक में क्या होता है, ये, ये viruses क्या होते हैं बैक्टीरियल सेल में अपने आप को जेनेटिक मटेरियल छोड़ देते हैं और जैसे जैसे बैक्टीरियल सेल डिवाइड करते रहती है वैसे वैसे इनके भी वायरस क्या है डिवाइड होते रहते हैं। ये बैक्टीरियल सेल को क्या है डिस्ट्रॉय नहीं करती है, इस ये साइकिल चलता रहता है और वायरस की बहुत सारी रेप्लिकेशन होती रहती है, ठीक है। लेकिन जो हमारा लाइटिक फेज़ होता है, लाइटिक फेज़ में क्या होता है, ये वायरस हमारे बैक्टीरिया को अटैक करता है और अटैक करने के बाद उसमें बहुत टीनी टीनी वायरस का फॉर्मेशन कर लेता है, बहुत सारे स्मॉलेस्ट वायरस, और उसके बाद में इसको क्या है वायरस की जो कवरिंग होती है उसको क्या है वस्ट कर देता है, डिग्रेड कर देता है, जिसकी वजह से बहुत सारे एकदम वायरुलेंट यहाँ से क्या है निकल के आते हैं। तो ये सिंगल एक ही स्पीसीज में सब काम तमाम कर देता है, इसमें बहुत सारे साइकिल्स चलते रहते हैं, ठीक है। तो दो मेजर डिफरेंस होते हैं, लाइटिक और लायोसिस, ठीक है। लाइटिक में मीन्स क्या होता है, तुरंत साइकिल वहीं की में रुक जाएगा और बहुत सारे। तो इसमें क्या है पूछा है, इसमें क्या है, resembling a new virus particles within a host cell, ठीक है। तो host cell में क्या है, इसको लाइसोजेनी होता है, लाइसिस होता है। The process of the virus resembling new viral particles within a host cell is called, ठीक है। तो ऐसी घटना में क्या होता है, देखो लाइसोजेनी में देखा था, लाइसिस में देखा था, रेप्लिकेशन, तो इसमें क्या है बडिंग देखने को मिलता है। इस घटना को क्या है बडिंग कहते हैं, जब उसके अंदर ही देखने को मिलता है, ठीक। रिजेम्बलिंग होस्ट है, उसके अंदर बहुत सारे क्या है टीनी वायरस पार्टिकल्स देखने को मिलते हैं इसके अंदर, तो इसको क्या है बडिंग के नाम से इसको जानते हैं। क्वेश्चन नंबर कहते हैं इसको। 26 है, the genetic material of the influenza virus is composed of, तो ये क्या होता है? डबल स्टैंडर्ड डीएनए होता है, सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए होता है, या डबल स्टैंडर्ड आरएनए होता है, सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए होता है। तो influenza का हमारा कैसा होता है? सिंगल स्टैंडर्ड हमारा आरएनए होता है, ठीक है, इसको याद रखना। क्वेश्चन नंबर 27 है, इसको देखते हैं। The virus resemble for the causing rabies primary affect the, देखो रेबीज, ठीक है, एक वायरस के द्वारा होता है और उस वायरस का नाम क्या है? रेबीज वायरस है, ठीक है। ये किसको अटैक करता है? नर्वस सिस्टम को अटैक करता है। ये बीमारी कौन सी होती है? हाइड्रोफोबिया होती है, इसको याद रखना। हाइड्रो मीन्स क्या होता है? पानी। फोबिया मीन्स क्या होता है? डर लगता है। ऐसी बीमारी जो पानी से डर लगता है उसे हाइड्रोफोबिया होती है। इसमें नर्वस सिस्टम प्रभावित होता है, ठीक। क्वेश्चन नंबर 28 है, what is a prion? Prion क्या होते हैं? Prion a type of the bacterial infection, a proteinaceous, a proteinaceous infectious particles, यही हमारा ठीक है। प्रियॉन्स हमारे क्या होता है? सिंगल प्रोटीन्स होती हैं और जो इन्फेक्शियस पार्टिकल्स हमारे होते हैं, ठीक है, इसको याद रखना। क्वेश्चन नंबर 29 है, which virus is, is associated with the transmission of the yellow fever? तो येलो फीवर के लिए हमारे कहाँ फ्लेवी वायरस है। तो यहाँ पे दो चीज़ याद रखना, एक यहाँ पे रखो सी, डी और वाई और जेड, ठीक है। ये सब मच्छर से यानी मॉस्किटो से स्प्रेडिंग होने वाली वायरस हैं, ठीक। तो सी से हमारा कौन? चिकनगुनिया यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक। डी से हमारा कौन सा है? डेंगू देखने को मिलेगा। एस वाई से हमारा कौन सा है? येलो फीवर देखने को मिलेगा। और जेड से हमारा क्या है? जीका फीवर देखने को यहाँ पे क्या है मिलेगा, ठीक है। ये सब किससे ट्रांसमिटेड होते हैं? ये सारे के सारे वायरस हमारे क्या है? मॉस्किटो से ट्रांसमिटेड होते हैं, ठीक है। अब फ्लेवी वायरस है तो फ्लेवी वायरस हमारा कौन सा होता है? येलो फीवर। और फ्लेवी वायरस हमारा डेंगू भी यही वायरस हमारा कॉज करता है, ठीक है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 30 है, the human T leukaemia virus H T L V is primarily transmitted through the, तो रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स होता है, ब्लड एंड सेक्सुअल कॉन्टैक्ट, यही हमारा क्या है? एस टी डी होता है, यानी एस टी डी, ठीक है। कई बार इसकी इस पूछिए इसकी क्या होता है, फुल फॉर्म क्या होती है? सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ होती है एस टी डी की, ठीक है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर थर्टी फर्स्ट है, इसको देखते हैं। Which type of virus is responsible for the causing SARS, severe acute respiratory syndrome? ये सार्स था, कोविड ने बहुत इसमें तबाही मचाई थी क्योंकि इसमें सीवियर एक्यूट रेस्पिरेशन, तभी तो ऑक्सीजन की कमी हो जाया करती थी और ऑक्सीजन अवेलेबल नहीं मिलती, इसकी वजह से डेथ होने लगी थी। तो ये हमारे कहाँ सार्स कोविड वायरस है, इसको याद रखना है, इसको कोई मत भूलना।
और क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, the majority of the plant virus is transmitted by the plant जो वायरस होते हैं सबसे ज़्यादा किसके थ्रू ट्रांसमिटेड होते हैं, यानी प्लांट में जो बीमारी फैलाने वाले वायरस होते हैं सॉइल के थ्रू होते हैं, इंसेक्ट के थ्रू होते हैं। तो सही है इंसेक्ट होते हैं, क्योंकि इंसेक्ट हमारे क्या है पॉलिनेशन होता है। इंसेक्ट हमारे वहाँ पे क्या है एक प्लांट से दूसरे प्लांट, प्लांट से एक दूसरे मूव करते हैं और संग में वायरस भी यहाँ से मूव होते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा कौन सा थर्टी थ्री है, इसको देखते हैं। The genetic material of hepatitis B virus is composed of, ठीक है influenza का हमने देखा था, तो influenza क्या है सिंगल स्टैंडर्ड हमारा कौन सा था, आरएनए था, ठीक है। अब हम बात कर रहे हैं किसका, हेपेटाइटिस बी है। हेपेटाइटिस बी हमने पढ़ा था क्या है, स्मॉलेस्ट भी हमारा क्या है ये वायरस होता है, इसको भी याद रखना। तो हेपेटाइटिस में क्या होता है, इसमें सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए आपको देखने को मिलेगा इसमें, और double standard RNA, sorry double standard DNA होता है, सिंगल सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए या फिर डबल स्टैंडर्ड आरएनए। तो जो हमारा कौन सा होता है सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए देखने को मिलेगा, ये किसमें, हेपेटाइटिस में, ठीक है। influenza में आरएनए मिलेगा सिंगल स्टैंडर्ड, और सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए किसमें देखने को मिलेगा हमारा herpes virus, hepatitis sorry herpes नहीं हेपेटाइटिस बी। क्वेश्चन नंबर हमारा कौन सा हो जाएगा, थर्टी फोर है। Which virus is responsible for the causing shingles disease होती है, ठीक है। तो सिंगल डिजीज़ को और एक नाम से भी जानते हैं, अब तुरंत herpes जोस्टर के नाम से भी जानते हैं, इसको भी याद रखना। ये एग्जाम पे कई बार पूछा गया है। herpes जोस्टर आपको हो जाएगा तुरंत याद आ जाएगा, लेकिन यह आपको क्या है सिंगल्स अगर आप दे दिया जाएगा तो आदमी कंफ्यूज हो जाएगा, ठीक है। तो herpes जोस्टर हो जाएगा, तो herpes जोस्टर का है वेरिसेला जोस्टर वायरस है, यही हमारा कॉज करता है किसको, herpes या सिंगल डिजीज़ होता है। लेकिन यहाँ पे एक एपिस्टिन बार बार एपिस्टिन वार वायरस के बारे में हमने पढ़ा था, अगर याद हो तो मुझे बताओ इसमें कौन सी डिजीज़ हुआ था, तो मोनोन्यूक्लियोसिस करता है, इसको याद रखना, ठीक है। मोनोन्यूक्लियोसिस डिजीज़ यहाँ पे कॉज करता है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, इसको देखते हैं। A virus that contain RNA as its genetic material and uses reverse transcriptase to replication, ये कौन से होते हैं, ये रेट्रोवायरस होते हैं, अभी हमने के बाद में डिस्कस चर्चा की थी भी। और एक और वायरस खतरनाक वायरस है, which virus is associate with the causing hand, हाथ पे कॉज करेगा, फुट यानी पैर पर भी बीमारी फैलाता, और माउथ डिजीज इन चिल्ड्रंस, उसको कौन सा है, तो पहला इसका ऑप्शंस है, थोड़ा सा टिपिकल ऑप्शंस है, इसको क्या है, कॉक्सिकी, ठीक है, कॉक्सिकी वायरस होता है, रोटा वायरस होता है, नोरो वायरस होता है और एडिनो वायरस होता है। तो इसका सही जो ऑप्शंस हमारा हो जाएगा यह कॉक्सकी वायरस है। यही हमारा क्या है, तीनों को मतलब हा-, हाथ में, पैरों में और माउथ में डिजीज़ करता है, डिजीज़ को स्प्रेड करता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, इसको डिस्कस करते हैं। The process by which viruses leaves their host cell without causing immediate cell death is called. वह कौन सी प्रक्रिया है viruses leave their host cell, अपनी होस्ट, अपनी जो होस्ट सेल को छोड़ देते हैं विदाउट कॉजिंग और <coughs> इमीडिएट डेथ सेल, ठीक है। तो इस घटना को किसके नाम से, इस घटना को बडिंग के नाम से जानते हैं। ये कई बार एग्जाम में पूछा है और थोड़ा सा टिपिकल या लॉजिकल क्वेश्चन है, इसको थोड़ा सा याद रखना, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर हमारा थर्टी एट है। The virus responsible for the causing dengue fever. Dengue fever भी इस बार काफ़ी चला था। तो एडिनो मॉस्किटो के थ्रू होता है, एडिस मॉस्किटो होता है और एनाफ्लीज मॉस्किटो होता है, क्यूलेक्स मॉस्किटो होता है और सीसी फ्लाइज होता है। तो डेंगू फीवर हमारा कौन सी किसके through the virus responsible causing dengue fever transmitted by the Aedes aegypti, ठीक है, एडीज एजेप्टी मॉस्किटो है, इसको याद रखना, ठीक। इसके बाद में एनाफ्लीज, फीमेल एनाफ्लीज मॉस्किटो से हमारा क्या होता है, मलेरिया होता है, इसको भी याद रखना, ठीक है। इससे हमारा क्या है, मलेरिया कॉज होता है। और मलेरिया किससे होता है, ये प्रोटोजोअन है, Plasmodium vivax, Plasmodium falciparum, Plasmodium malariae, Plasmodium ovale, ठीक है। ये सब प्लाज्मोडियम के स्पीशीज के नाम थे जो हमने अभी बात कर रहे थे यार। चलो, अरे ये तो बहुत यहाँ पे आ गया यार, कहाँ तक हो गया, यहाँ पे है, ठीक है। हम्म, which virus is associated with the causing gastroenteritis, ठीक है। गैस्ट्रोएंटेरोटाइटिस क्या होता है, यानी जो गैस्ट्रिक ट्रैक होता है उसमें क्या है, इन्फेक्शन को कॉज करते हैं, ठीक है। तो इस घटना को क्या नाम से इसको जानते हैं, इसको तो इसको क्या है, नोरो वायरस होता है, रोटा वायरस होता है, कोरोना वायरस और एडिनो वायरस है। तो जो गैस्ट्रो एंटेराइटिस एंटेरिटिस कॉज करता है उसको क्या है, नोरो वायरस है, इसको याद रखना और इम्पोर्टेंट है, यूनिक क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा गया है, ठीक।
नोरो वायरस हमारा क्या काम करता है, गैस्ट्रो एंटारिटिस। क्वेश्चन नंबर 40 है, इसको देखते हैं। The hepatitis C is primary affect which organ. Hepatitis C आपने देखा होगा, हेपेटाइटिस ए है और वी है, सी है और डी है और ई है, ठीक है। पांच वायरस है, ये हमारे किसको कॉज, कहाँ इन्फेक्शन करते हैं, ये हेपेटिक सेल को डिस्ट्रॉय करते हैं। हेपेटिक सेल कहाँ मिलेंगे आपको, लिवर में देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो लिवर हमारा सही ऑप्शन हमारा आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 41 है, इसको देखते हैं। Which virus is known to cause a significant percentage of cervical cancer. जो सबसे ज़्यादा सर्वाइकल कैंसर किसके द्वारा कॉज होता है, सिग्निफिकेंट परसेंटेज, ठीक है। तो अभी हमने डिस्कस किया था, ये क्या है, ह्यूमन पेपिलोमा वायरस है, ये खतरनाक वायरस है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 42 है, which virus causes a condition characterized by the painful skin blister मिलेंगे, is often are dormant in a nerve cell, ठीक है। ऐसा वायरस होगा जो पेनफुल स्किन में बहुत क्या है, पेनफुल होगा, दर्द होगा और ब्लिस्टर में छाले पड़ जाते हैं उसमें। तो ये बेरिस, वेरिसेला जोस्टर वायरस है, इसको याद रखना, ठीक है। यही हमारा क्या है, छाले कॉज करता है और पेनफुल ब्लिस्टर कॉज करता है। Question number 43, which virus causes AIDS acquired immunodeficiency syndrome. ये कौन होता है, ह्यूमन इम्यूनोडेफिशिएंसी वायरस होता है, HIV, ठीक, यही हमारा होता है। ये इजी क्वेश्चन है, सबको पता है। और ये हमारे किसको अफेक्ट करता है, HIV हमारे, ये हमारे क्या है, इम्यूनिटी को अफेक्ट करता है, इम्यून सिस्टम को अफेक्ट करता है, जिसमें क्या खासकर क्या है, डब्ल्यू बी सी सेल्स को। क्वेश्चन नंबर 44 है, a virus that contain an outer lipid bilayer derived from host cell is said to have. कह रहे हैं एक कवरिंग, इसमें आउटर लिपिड की कवरिंग पाई जाती है, बाई लेयर कवरिंग जो कहाँ से मिलती है, होस्ट सेल से ड्राइव्ड होती है कवरिंग, ठीक है, क्योंकि होस्ट सेल की मैकेनरी को हाईजैक करता है तो उसी की लिपिड्स का वहाँ से फॉर्मेशन करता है और ऊपर एक कवरिंग अपने आप को चढ़ाता है। तो कैप्सिड है, एनवेलप होता है, इसको न्यूक्लियो कैप्सिड के नाम से जानते हैं, कोर के नाम से जानते हैं। तो ये हमारे क्या है, एनवेलप्ड होती है, ठीक है। ये तीन चीज़ों की बनी होती है, लिपिड्स की देखने को मिलेगा, प्रोटीन्स और कार्बोहाइड्रेट्स। क्वेश्चन नंबर 45 है, इसको देखते हैं। The Zika virus is primarily transmitted by, अभी हमने पढ़े थे सी डी वाई जेड, अभी हमने याद आया था, तो किसके द्वारा होता है ये जीका वायरस। अब पूछा है ट्रांसमिशन किसके थ्रू होता है जीका वायरस का, तो <clears throat> इसे एनाफिलीज मॉस्किटो होता है, ये हमारा क्या है, ट्रांसमिशन करता है, ठीक है। एडीज मॉस्किटो हमारा किसको करता है, डेंगू को करता है इसको। और एनाफिलीज मॉस्किटो, क्यूलेक्स मॉस्किटो ये, ठीक है, बैक्टीरियल डिजीज़ होती है जिसको ब्रेन में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती है।
ठीक है, जापानी इंसेफेलाइटिस, ठीक है, ये क्यूलेक्स मॉस्किटोस होती है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 46 है, ठीक है, which virus is responsible for the causing infectious hepatitis. Infectious hepatitis हमारा किसके थ्रू होता है, तो हिम कॉजिंग होता है, तो वायरस ए, हेपेटाइटिस ए, ठीक है, H A V hepatitis A के थ्रू होता है, इन्फेक्शियस हेपेटाइटिस होता है। क्वेश्चन नंबर 47 है, which virus is responsible for the causing a common cold in human. तो वो कॉमन कोल्ड हमारा किसके थ्रू गया है, कॉमन कोल्ड की बात आएगी तो हमारा क्या राइनो वायरस आएगा। अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम को प्रभावित करता है ये। और बात करें क्वेश्चन नंबर 48 है, the process of a virus integrating its genetic material into host cells DNA is called. इसको किस नाम से जानते हैं इसको? जब हमारा क्या काम करेगा, ये हमारा क्या host cell है, तो host cell में क्या है, यहाँ पे क्या है डीएनए देखने को आप मिलेगा, तो इसका भी डीएनए ये है, तो ये डीएनए इससे इंटीग्रेटेड करता है, तो उस फिनोमिना, उस घटना को किस नाम से जानते हैं? तो ट्रांसक्रिप्शन है, ट्रांसलेशन है, ट्रांसफॉर्मेशन है और ट्रांसडक्शन है। तो ट्रांसडक्शन को जानते हैं, ट्रांसडक्शन हमारा क्या है, किसने डिस्कवर किया था, लीडर ने, और हमारा क्या है जिंडर ने, ठीक है, लीडर और जिंडर ने इसको क्या है किसमें किया था, बैक्टीरियोफेज वायरस में, इसको भी याद रखना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 49 है, इसको देखते हैं, which virus is known to cause highly contagious respiratory illness characterised a whooping cough, काली खांसी इसको कहते हैं, इसमें कौन है, तो ये वायरस है वूपिंग कफ। कई बार इसको क्या है लोग ये बैक्टीरियल डिजीज़ समझ बैठते हैं, लेकिन ये वायरल डिजीज़ होती है काली खांसी, वूपिंग कफ हमारा क्या है बॉर्डेला पर्ट्यूसिस, बॉर्डेला पर्ट्यूसिस है, ये इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में तो कई बार पूछा है, इसकी वजह से याद रखना, ठीक है। वूपिंग कफ किसके द्वारा कॉज होती है, एक वायरल डिजीज़ है, वायरस के थ्रू होती है, उस वायरस का नाम कौन सा है, बॉर्डेला पर्ट्यूसिस। इसके बाद क्वेश्चन नंबर हमारा 50 है, what is the structure that surrounds the nucleic acid in a virus called. कह रहे हैं कौन सा होता है जो हमारे क्या है उसके न्यूक्लिक एसिड के ऊपर सराउंड होता है, उसको क्या है न्यूक्लियोकैप्सिड के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये प्रोटीन्स के बने हुए होते हैं, इसको याद रखना। तो ये 50 क्वेश्चन थे और एक्सप्लेनेशन कैसा था और क्वेश्चन कैसे थे मुझे ज़रूर बताना, और सेशन अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, हो सके तो subscribe कर लीजिए, सपोर्ट करिए मुझे ओवरऑल वॉच करने के लिए। Thank you, नमस्कार।